जब भी त्योहारों का सीज़न चलता है, खासकर अगस्त के महीने से शुरू हो जाते हैं हमारे मिठाई भरे त्यौहार, जैसे कि रक्षाबंधन है, जन्माष्टमी का व्रत है, दिवाली है, गोवर्धन है, मतलब बहुत सारे ऐसे त्यौहार आते हैं जो कि मेरे माइंड में भी नहीं आ रहे हैं। ऐसे में ज़रूरत होती है हमें मिठाइयों की, तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, ज़्यादा करके खोए की मिठाई बनानी होती है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, यहाँ पर मैं दूध से पहले Mava बना रही हूँ, यानी कि खोया बना रही हूँ, और उसके बाद एक से बढ़ के एक रेसिपी इससे बन जाएगी। तो सबसे पहले जैसे कि ये दूध है और ये क्वांटिटी में बहुत ज़्यादा था, मतलब चार पाँच लीटर के जितना ये दूध था, तब मैंने यहाँ पर ये एक बड़ी सी कढ़ाई ले ली थी। ये मेरी दहेज की कढ़ाई है, मम्मी ने दी हुई है ना, तो ये वो कढ़ाई है। तो इसको मैं कभी-कभी इस्तेमाल में लाती हूँ, नहीं तो अपनी जो छोटी कढ़ाइयाँ हैं मेरे पास दो लीटर तीन लीटर के जितनी, उन्हीं से मेरी बात बन जाती है। जैसे मैंने यहाँ पे दूध डाला है, दूध जैसी गर्म होके आता है, यहाँ पर हमें दो चुटकी के जितना खाने वाला मीठा सोडा डाल देना है। आपको ये टू इन वन रेसिपी मिल रही है, मतलब कि एक ही रेसिपी में आपको दो रेसिपियाँ मिल रही हैं। मैंने सोचा चलिए मैं आपके साथ शेयर कर ही देती हूँ, नहीं तो फिर से आपके कमेंट्स वगैरह आएंगे। आपने देखा जैसे मैंने वहाँ पर सोडा डाल दिया था, सोडा डालने के बाद मैं इसको कंटिन्यू चलाती रही थी और इसको बढ़िया सा थिक होने तक मैंने पका लिया था। मतलब इतना थिक कर लेना है कि इसमें बिल्कुल मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। और उसके बाद मैं इसको एक बढ़िया से चौड़े से बर्तन में निकाल देती हूँ, क्योंकि इससे मैं बहुत सारी मिठाइयाँ बनाऊँगी तो इसमें मुझे कट भी लगाने पड़ेंगे। मैंने इसको बिल्कुल ठंडा कर लिया था, फ्रिज में रख दिया था मैंने इसको दो चार घंटे के लिए, और बढ़िया ठंडा हो रहा है। तो सबसे पहले तो मैं आपको खोए का टेक्सचर यहाँ पे दिखा रही हूँ। खोए की रेसिपी मैंने आपके साथ शॉर्टकट में शेयर की है, क्योंकि इसकी फुल रेसिपी मैं आपको दे चुकी हूँ। अगर आपको डिटेल से जानना है तो आप फुल रेसिपी भी देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर शॉर्टकट में ही देख लीजिए, ये हमारा कितना बढ़िया खोया बनके तैयार हुआ है। देखने में ऐसा लग रहा हो मानो पनीर हो। चलिए अब बनाते हैं हम यहाँ पर एक बढ़िया से पेड़े की रेसिपी। उसके लिए हमें यहाँ पे ज़रूरत होगी बूरा की, यानी कि तगार की। तो सबसे पहले हम तगार ही बना के तैयार कर लेते हैं। अब आपको मैं फुल मेजरमेंट देने जा रही हूँ, क्योंकि इसको बनाना बहुत डिफ़िकल्ट भी है और मेजरमेंट का सही पता हो तो आसान भी है। यहाँ पर मैंने दो कप ली है, एक आधा कप एक पूरा कप, यानी कि एक बड़ा कप है और एक इसका आधा कप है। मैंने पहले यहाँ पे आधा कप पानी डाला था, पानी को पहले गर्म कर लिया था। उसके बाद मैंने ये चीनी डाली थी और चार से पाँच मिनट के लिए इसको लो फ्लेम करके छोड़ दिया था, मतलब इसको बिल्कुल भी टच नहीं करा था। चार से पाँच मिनट के बाद गैस का फ्लेम एकदम हाई कर दिया है और मैंने यहाँ पर ये चमचा सा उठा लिया है। अब हमें क्या करना है, इसको इस तरीके से घुमाते जाना है, मतलब इसको कंटिन्यू घुमाना है। अब हमें इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। इस तरीके से घुमाने से क्या होगा, हमारी बूरा तगार वो अच्छे से बन जाएगी और क्या होगा, जो चीनी है वो जल्दी से मेल्ट भी हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देखोगे दो से तीन मिनट के बाद ही जो ये चाशनी सी है गाढ़ी होने लगी और इसमें आपको बारीक बारीक बबल नज़र आ रहे हैं। कहने का मतलब यह है जमने वाली कंसिस्टेंसी में जाने लगी है। तब आपको इसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, गैस का फ्लेम हाई करके रखना है। और देखिए गाढ़ी गाढ़ी ये चिपचिपी चाशनी बनी है ना, देखिए इस तरीके से जैसे हम इसको टच करेंगे ना तो इसमें इस तरीके से हमें जमने वाला तार महसूस देगा। एक तार बनाना चाह रहे हैं तो कई सारे तार बन के आ रहे हैं।
अब हमें गैस को कर देना है ऑफ और इसको क्या करना है, इस तरीके से चलाना शुरू कर देना है। तो अब आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है, पाँच से सात मिनट का टाइम आपको ये देना है। जैसे जैसे आप इसको घुमाते चले जाओगे धीरे धीरे से ये जो चाशनी है जमती चली जाएगी, वाइट कलर में आती चली जाएगी और काफ़ी गाढ़ी भी होती चली जाएगी। तीन से चार मिनट के बाद का ये टेक्सचर है कितना ज़्यादा ये गाढ़ा हो चुका है। तो आपको ये चलाते रहना है और छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। अगर ने अगर आपने इसको थोड़ी सी देर के लिए भी छोड़ दिया तो क्या होगा, ये जम जाएगी, फिर आप इसको कवर बिल्कुल भी नहीं कर पाओगे। आपको इस तरीके से मैश करते जाना है और इसको बस चलाते जाना है। तो देखिए जैसे जैसे मैं इसको मैश करती जा रही हूँ ऑटोमेटिक ये खिलने सी भी लगी है, मतलब वही अपने बूरा या तगार वाले टेक्सचर में आने लगी है। तो अभी बिल्कुल बढ़िया परफेक्ट हमारा बूरा यानी कि तगार बन के तैयार हो चुका है। ये ऑप्शन उनके लिए है जो कि कहते हैं कि हमारे यहाँ पे ये बूरा नहीं मिलता या फिर तगार वगैरह नहीं मिलती है, तो आप इसको आराम से घर पे बना सकते हो। और ये बूरा एक बार बनाकर आप लंबे समय के लिए स्टोर भी करके रख सकते हो। जब भी अपने घर में आप लड्डू या पेड़े या बूरे से बनने वाली कोई भी चीज़, जैसे कि बेसन के लड्डू या सूजी के लड्डू वगैरह होती है, उनमें तो डालना ही पड़ता है, तो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। बाज़ार के बूरे से अच्छा टेक्सचर इसी बूरे का आता है। और बनाने के बाद कोई मोटी सी जाली वाली छलनी में इस तरीके से आप इसको छान लोगे तो ये आपको यहाँ पर मिल जाएगा एकदम फ्रेश और बहुत ही बढ़िया बूरा। बल्कि मैं ये बोलूँगी कि बाज़ार से सस्ता पड़ जाता है और बाज़ार से बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी होता है। तो चलिए बूरा तो तैयार हो चुका है। अब जो मैंने मावा बनाया था वो बिल्कुल ठंडा कर लिया था। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ करीब छः क्या बोलते हैं छः सौ ग्राम के जितना मैंने यहाँ पर ये खोया यानी कि मावा ले लिया है और इसको मैंने एक प्लेट में डाल लिया है। मुझे बड़ी सी बड़ा परात में या फिर थाली वगैरह में डालना चाहिए था क्योंकि इसमें काफ़ी मात्रा में जो हमारा ये बूरा है चला जाएगा। तो देखिए जैसे मैंने यहाँ पे बूरा डाला, इसको मिलाना शुरू कर देना है। अच्छा, ये जो मैंने बूरा बनाया था ना, ये मुझे कम ही पड़ गया था, तो मैंने यहाँ पर मार्केट के बूरे का इस्तेमाल भी किया है, केवल रेसिपी आपके साथ मैंने शेयर की है। तो जैसे कि हमारा है 600 ग्राम के जितना जो है खोया, इसमें हमारा चला जाएगा कम से कम 700 से 800 ग्राम के या एक किलो के जितना मीठा भी यहाँ पे चला जाएगा बहुत ही आसानी से। वो डिपेंड करेगा, मतलब मीठा डिपेंड करेगा आपका जो खोया है वो उसका टेक्सचर कितना मतलब पतला सा है या कितना थिक है। ज़्यादा करके आपको मावा एकदम थिक करके निकालना है अगर ये पेड़े बनाने की सोच रहे हो। बट ये जो खोया बनाना, ये गाय के दूध से बना हुआ खोया है और गाय के दूध का जब खोया या पनीर बनाया जाता है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो इसकी सॉफ्टनेस को कवर करने के लिए हमें यहाँ पर मीठा ही डालना पड़ेगा। तो चलिए मैंने इसको एक बड़ी सी जो है मतलब उसमें थाली में निकाल लिया था, वो छोटी पड़ रही थी मुझे थाली, तो मैंने इसको एक बड़ी सी थाली में निकाल लिया था और जितनी मुझे ज़रूरत थी उतना बोरा मैंने यहाँ पे मिला लिया था। तो हमें लड्डू बाइंड करके देखने हैं कि लड्डू अच्छे से बाइंड हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है, कभी आप लड्डू को कवर ना कर पाओ। तो देखिए जैसे मैं इनको इस तरीके से बाइंड कर रही हूँ तो ये बहुत ही आसानी से बाइंड हो रहे हैं और इस तरीके से इन्हें हथेली में घुमाते हुए इनको अच्छी सी हम शेप दे के तैयार कर देंगे। तो क्या करेंगे, इसी तरीके से पहले हमें यहाँ पर उल्टे सीधे से गोले बना के ये तैयार कर लेने हैं।
और अब मैं आपको एक बात बताती हूँ, जब से हम श्री वृंदावन धाम जी में हमने जाना शुरू किया है और वहाँ पे जो पेड़े मिलते हैं, आपको पता होगा ना मथुरा के famous पेड़े जिसको बोला जाता है, जिन पेड़ों का भोग हर मंदिर में हर ठाकुर जी के यहाँ पे लगता है, उनकी शेप कुछ इस तरीके से होती है। और मुझे वो देखने में पता नहीं क्यों बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव, बहुत ही ज़्यादा अच्छी भी लगती है। वैसे तो मैं श्री मथुरा जी के famous पेड़े और मतलब आपके साथ शेयर भी कर चुकी हूँ, लेकिन उनका कलर होता है थोड़ा सा सुनहरा या कॉफ़ी से कलर का होता है, जो कि खाने में तो वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। वहाँ पे ये वाइट कलर के पेड़े भी मिलते हैं और जब से मैंने इनको देखा था तब से मेरे मन में ये चल रहा था कि मैं इनको अपने घर पे ज़रूर से बनाऊँगी। और ये है मेरी बेटी, ये लड्डू खाने के चक्कर में है जिसकी वजह से मेरे साथ ये लाड़ दुलार कर रही है। तो आपने देखा मैंने इन पेड़ों की सेब को किस तरीके से बनाया है पटाख पटाख के। तो ये लीजिए हमारे बहुत ही बढ़िया पेड़े बन के तैयार हो चुके हैं। अब पेड़ों का कलर इतना ज़्यादा अच्छा आया है, एकदम अट्रैक्टिव आया है। भाई मुझे तो देखते ही ऐसा मन करे वो उठा के फटाफट से खा लिया जाए। तो चलिए मैं इनको एक प्लेट में निकाल के अपना थंबनेल वगैरह भी बना लेती हूँ और उसके बाद ही इनको मैं स्टोर करूँगी। अच्छा, आप इनको एक बार बनाकर 10-15 दिन के लिए आराम से स्टोर भी कर सकते हो, बट उसके लिए आपको फ्रिज की ज़रूरत पड़ेगी। कोई भी स्टील का, कांच का या कोई फ्रेश सा अपना प्लास्टिक का भी डब्बा ले सकते हो आप और उसमें स्टोर कर सकते हो। तो चलिए लड्डू यानी कि पेड़े तो हमारे बनके तैयार हो चुके हैं। अब बारी आती है इनका टेक्सचर दिखाने की, क्योंकि जब तक आपको टेक्सचर नहीं दिखाया जाता है जब तक आपके मुंह में पानी नहीं आएगा। तो ये लीजिए मेरा एक पेड़ा और अब मैं आपको ये तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर से ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, मतलब एकदम मखमली टेक्सचर का ये पेड़ा यानी कि लड्डू बन के तैयार हो चुका है और इतना टेस्टी है कि मुंह में रखते के साथ ही घुल जाता है। बच्चों से लेके बड़ों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और ये पेड़ा खासकर मेरी बेटी और मेरे हस्बैंड को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। वे इसको ज़्यादा दिन के लिए नहीं छोड़ने वाले हैं, एक दो दिन में ही ख़त्म कर जाएंगे। पर जब तक ये ख़त्म नहीं होते ना तब तक वे हाथ पे हाथ रिपीट करते रहते हैं। चाहे मैं कहीं भी इस मिठाई को छुपा के रख लूँ, दोनों मतलब पापा बेटी पहुँच ही जाते हैं। तो ये लीजिए हमारे मथुरा के famous पेड़े तैयार हो चुके हैं। तो बस जल्दी कीजिए, आप भी खड़े हो जाइए और फटाफट से गाय का, भैंस का या फिर पैकिंग का दूध ले लीजिए और इन पेड़ों को अपने घर पे बना डालिए। तो आपने देखा बहुत ही है ना आसान इनको बनाना। तो मैंने तो इनको स्टोर कर दिया है, वैसे तो ये रुकने वाले नहीं है ज़्यादा दिन के लिए। तो राधे राधे दोस्तों, फिर मिलती हूँ आपसे मैं।